एक बार की बात है, एक गाव में एक बड़े ही अजीब दोस्त थे, एक शेर और एक चुहा, इस दोस्ती की कहानी गाव के लोगों के बीच आदर्श बन गई, शेर गाव का राजा था और उसका बड़ा सुन्दर बगीचा था, ये बगीचा उसकी शान था और उसका घर, एक ले भाईया, आप यहां कैसे? चुहे ने उत्तर दिया, मैं बस यहीं के एक कोने में रहता हूँ, और मुझे आपके बगीचे का सौंदर ये देखकर बड़ी खुशी हो रही है, शेर ने विश्वास नहीं किया कि एक चुहे के साथ मित्रता कर सकती है, लेकिन उसने चुहे के बड़े ही आदरपून तरीके से बात की, चुहे ने कहा, मुझे यह बगीचा बड़ा पसंद आया है, क्या आप मुझे एक फूल देंगे? शेर ने बिना किसी उपर विचार किये, एक फूल को काट कर चुहे को दिया, चुहे ने धन्यवात कहा, और वह खुशी-खुश अपने घर वापस चला गया, इसके बाद चुहे और शेर की मित्रता बढ़ती गई, वे रोज बात करते, हंसते खेलते और एक दूसरे के साथ समय बिताते, शेर ने चुहे को बड़ा सहमती से अपने बगीचे में आने की अनुमती दी, और चुहे ने बगीचे के कोने में अपना घर बनाया, एक दिन गाउं में बड़ी तबाही आ गई, बारिश और आधी ने गाउं को प्रभावित किया और बड़ी समस्या पैदा की, सभी जीवों को खाने की कमी हो गई, चुहे को बहुत भूक लगी और वह अपने दोस्त शेर के पास गया, चुहा ने दर्द तुम जो चाहते हो वह सब मेरा है, चेर ने अपने बगीचे से खाने का सामान लाकर चुहे को दिया, चुहा खुश होकर अपने घर वापस किया, और सभी को खाना खिलाया, इस कहानी से हमें यह सिखने को मिलता है, कि सहायता करना अच्छा है, हमें एक दूसरे की मदद करन झाल